अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है तो आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आज आपको बहुत ही गहराई से समझ में आने वाला है परीमे संख्या और अब परीमे संख्या तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाईज अब से पहले जानते हैं हम परीमे संख्या तो गाईज यहां पर आपको दिख रहागा परीमे संख्या जिसे इंगलिस में कहते है रेशनल नंबर्स मैंने लिख रहा है कि वैसी संख्या जो P बटा Q के रुप में लिखा जाता हो लेकिन Q का मान जिरो नहीं होना चाहिए उसे परिमे संख्या कहते हैं यहां पर ध्यान दिजे कह रहा है परिभासा कि वैसी संख्या जो P बटा Q के रुप में यानि P हो जागा उपर और नीचे हो जागा Q यानि उपर वाला P को हम बोलेंगे अंस और नीचे वाला Q को हम बोलेंगे हर आप P बटा Q की जगह पर आप यहाँ पर A और N भी ले सकते हैं जी हाँ, आप यहाँ पर A और N ले सकते हैं यहां कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहां पर आप L और A में भी ले सकती है तो आपको समझने के लिए लिखा जाता है P बाटा Q तो आप यहां पर घबराईएगा मत ठीक है तो P बाटा Q के रुप में अगर होगा तो उसे हम कहते हैं परिमे संख्या मतलब क्या है इसका तो P का मान हम ले ले लेते हैं 5 और Q का मान हम ले ले लेते हैं 2 तो यह क्या हो गया भीन के रुप में हो गया यानि यह अंस हो गया और नीचे वाला हर हो गया तो यह जो संख्या हो गया यह हमारा क्या हो गया परिमे संख्या ये परिमे संख्या क्यों हो गया क्योंकि यार अंस बटा हर के रुप में है उपर वाला अंस और नीचे वाला हर तो ये संख्या क्या हो गया हमारा परिमे संख्या अब इसी तरह से और भी एक्जामपल अप ले सकते हैं जैसे माइनस पांच बटा माइनस दो ये भी हमारा क्या हो गया ये भी हमारा परिमे संख्या हो गया अब यहाँ पर इस तरह से और भी अपले सकते हैं जैसे 0 बटा 1 ये भी हमारा क्या हो गया परिमे संख्या अब यहाँ पर इस तरह से भी ले सकते हैं जैसे यहाँ पर आप मान लेते हैं दो बटा जीरो अब ये क्या हो गया ये हमारा परिमे संख्या नहीं हुआ क्यों क्यों कि नीचे आ गया जीरो यानि नीचे आ गया जीरो मतलब क्यू कमान क्या आ गया जीरो तो परिभासा में कह रहा है कि वैसी संख्या जो पी बटा क्यू के रूप में हो ये पी बटा क्यू वाला Q, ये रूप में तो है, लेकिन Q कमान जो है, वो 0 है, जी हाँ Q कमान क्या है, 0 है, तो परिभासा में कह रहा है, कि Q कमान 0 नहीं होना चाहिए, तो 0 यहाँ पर नहीं होना चाहिए, अगर 0 है, तो यह परिमे संख्या नहीं हुआ, ठीक है, तो यहाँ पर आसानी से आपको ध्यान रखना है कि अगर कोई भी संख्या के नीचे अब यहां पर हम 10 ले लिए अगर 10 के नीचे अगर 0 हो जाता है तो आप इसे परिमे संख्या नहीं कह सकते हैं लेकिन अगर केवल और केवल 10 है तो आप इसे कह सकते हैं कि यह क्या है परिमे संख्या कैसे क्योंकि इसके नी नीचे भी चुपा हुआ है तो कोई भी संखेलिजीगा तो उसके नीचे एक चुपा हुआ है तो ये हमारा 25 क्या हो गया परिमे जीरू नहीं होना चाहिए ठीक है अगर नीचे तो आप उसे परिमे संख्या नहीं कह सकते हैं तो परिमे संख्या आपको आया कि नहीं आया अगर आपको परिमे संख्या आ गया होगा तो चलिए ना समझ लेते हैं अब परिमे संख्या guys यहाँ पर आपको दिख रहा होगा अपरी में संख्या जिसे English में कहते है irrational numbers ओके यहाँ पर मैंने लिख रहा है कि वैसी संख्या जो p बटा q के रूप में लिखा न जाता हो उसे अपरी में संख्या कहते हैं जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं pi पाई हमारा क्या है यह अब परिमे संख्या का उधारन है इसके बाद रूट 2, रूट 3, रूट 5, रूट 7, रूट 8 यह जो रूट वाले जो भी संख्या दीख रहें आपको यह सभी के सभी क्या है अब परिमे संख्या है ठेक है यह अब परिमे संख्या क्यों है क्योंकि यह इस तरह से नहीं है भाई इस तरह से है ये पी बटा क्यों के रुपे में नहीं है इसलिए ये हमारे क्या है अब परिमे संख्या ठेक है और हाँ एक जीज ख्याल रखेगा रूट वाले जितने भी संख्या होंगे वे हमारे अब परिमे संख्या होंगे लेकिन आसाने से ये भ वर्गमुल निकालते हैं तो भाई चर्चौव के 16 हो जाता है यानि हम 16 को चार लिख सकते हैं वर्गमुल निकाल करके तो चार यह हमारा क्या हो गया जार हमारा परीमे संख्या हो क्यूं क्यों की 4 के नीचे 1 छूपा हुआ है इस तरह से आप समझ सकते हैं जिसका अगर पूरा पूरा वर्गमूल निकल गया तो आप उसे कह सकते हैं परिमे संख्या और जिसका नहीं निकला रूट में जो रूट वाला होगा और उसका वर्गमूल आ गया होगा तो आप इस वीडियो के लिए लाइक कर दीजेगा और मिलते हैं अगले वीडियो में तब दे के लिए जै हिंद जै भारत